Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. और हम पढ़ेंगे आज बुद्धिज़्म। हम पढ़ रहे थे ancientindia और ancientindia में हम पढ़ेंगे रिलीजियस मूवमेंट ऑफ 600 बीसी। हम पढ़ेंगे रिलीजियस मूवमेंट ऑफ 600 बीसी के दौरान जो भी रिलीजियस मूवमेंट हुए थे, मेनली दो मूवमेंट हुए थे, जैनिज़्म और buddhism. तो आज हम पहले पढ़ेंगे buddhism, फिर पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे जैनिज़्म। तो पहले हम buddhism पढ़ते हैं। buddhism जो है गौतम बुद्ध द्वारा लाया गया था, जिन्हें लाइट ऑफ एशिया या फिर शाक्य मुनि के नाम से जाना जाता है। गौतम बुद्ध का जन्म 563 बीसी में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म जो है, पाँच सौ तीन बीसी में हुआ था लुम्बिनी में, जो कि नेपाल में है, कपिला वस्तु के पास। इनके गांव का नाम था लुम्बिनी कपिला वस्तु, जो कि नेपाल में है। इनका चाइल्डहुड नेम था सिद्धार्थ और इनके पापा का नाम था, इनके पिताजी का नाम था, गौतम बुद्ध के पिताजी का नाम था शुद्धोधामा। शुद्धोधामा ये शाक्य कुल के थे। इनकी माताजी का नाम था महामाया। ये प्रजापति गौतमी के नाम से जान, जानी जाती थी। और गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम था यशोधरा और इनका एक बेटा हुआ था जिसका नाम था राहुल। ठीक है, इनके जो सारथी थे, जो गौतम बुद्ध के सारथी थे, उसका नाम था चणा और इनके घोड़े का नाम था कंथक। तो उनतीस साल की उम्र में जब एक बार उनतीस साल की उम्र में सिद्धार्थ ने अपना जो है घर छोड़ दिया था और इसको ही कहते हैं महा महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। और ये, ये जो मॉन्क, ये जो मॉन्क बन गए थे, ये मॉन्क बने थे रिवर अनोमा के पास। छः साल इन्होंने गया में जो है, गया में इन्हें निर्वाणा मतलब एनलाइटमेंट इन्हें प्राप्त हो गया था। और निरंजन रिवर के पास इन्हें, जब ये उनतीस साल के हो गए थे तब इन्होंने घर छोड़ दिया था और उसके छः साल बाद वो मॉन्क बन गए थे और उसके बाद उन्हें निर्वाणा की प्राप्ति हुई थी, एनलाइटमेंट की प्राप्ति हुई थी निरंजना रिवर के पास गया में, बिहार में। तो बौद्ध के जो उपदेश हुए थे, तो पहला उपदेश जो हुआ था, प्रथम उपदेश हुआ था सारनाथ में। इसे धर्म चक्र परिवर्तना के परि, इसे धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से भी जाना जाता है। और सर्वाधिक उपदेश जो हुए हैं वो सरस्वती में हुए हैं, पाली लैंग्वेज में। ठीक है, प्रथम शिष्य जो था, जो सबसे पहला शिष्य बना था गौतम बुद्ध का, वो था तपासु और भालुक, जिसे भालुक को कल्विका के नाम से भी जाने जानते हैं। और सबसे पहली महिला जो शिष्य बनी थी वो बनी थी प्रजापति गौतमी, इनकी माताजी। ठीक है, प्रधान शिष्य जो सबसे सबसे प्रधान शिष्य था गौतम बुद्ध का, वो था आनंद और उपल।
ठीक है, आगे पढ़ते हैं इनका जो कुशीनगर का अंतिम उपदेश था उसके बारे में। तो कुशीनगर में इन्होंने गौतम बुद्ध ने अपना सबसे अंतिम उपदेश दिया था, ठीक है, जो कि सुभक्ष के ऊपर था। इसको इसको क्या कहते हैं, महापरि महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब हम बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में पढ़ लेते हैं। बौद्ध की चार महासंगतियाँ हुई थी, उनके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो पहली काउंसिल जो हुई थी वो हुई थी 483 बीसी में राजगृह में। ठीक है, और और उस टाइम पे रूलर जो थे उस टाइम पे राजा थे अजात शत्रु, और उस टाइम पे जो डायनेस्टी थी वो हरंक्य डायनेस्टी के नाम से जानी जाती है। और इस पहले पहली बुद्धिस्ट काउंसिल में दो पिटक जोड़े गए थे बुद्धिस्ट बुद्धिज़्म में, जो था सूत सुत्ता पिटक और विनय पिटक। ठीक है, फिर सेकंड हमारी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी 383 बीसी में, जो कि वैशाली में हुई थी, और उस टाइम पे रूलर थे कुलाशोका, जो कि शिशुनाग डायनेस्टी के थे। इसमें जो है इनके फॉलर फॉलोअर जो थे वो थे सीतावीरा और महासंघ महासंघशिका। ठीक है, थर्ड जो हमारी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वो हुई थी 251 सेंचुरी 251 बीसी में पाटलिपुत्र में, और उस टाइम पे रूलर थे अशोक और डायनेस्टी थी मौर्य डायनेस्टी। और इस टाइम पे थर्ड पिटक जो है जोड़ा गया था बुद्धिज़्म में, जिसका नाम था अब अभिधामा पिटक। ठीक है, और फोर्थ हमारी बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी फर्स्ट सेंचुरी में, जो कि कश्मीर में हुई थी। इस टाइम पे हमारे रूलर थे कनिष्क, और इस टाइम पे जो है buddhism buddhism में दो दो buddhism के दो हिस्से हो गए थे, जिसे हिनाया और महायाना के नाम से जानते हैं। और इस टाइम पे डायने इस टाइम पे रूलर थे कनिष्क, और इस कनिष्क जो थे कुशोना डायनेस्टी के थे। अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.